हेलो फ्रेंड्स, फाइनली हमारे मुख्यमंत्री जी का, नीतीश कुमार जी का थोड़ा सा आंख खुला सिविल कोर्ट क्लर्क परीक्षा को लेकर के। और मैं आपको दिखाता हूं, ये ऑफिशियल साइट से ये नोटिस मैं लाया हूं और ये कोई फेक न्यूज नहीं है। आपका civil court clerk exam date आ चुका है। क्लर्क का एग्जाम होने वाला है 22 दिसंबर 2024 को, यानी ऑलमोस्ट यहां से आपके पास एक महीना 10 दिन है, 40 दिन के आसपास है, जहां से आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, सारा कुछ सिलेबस देख लें या फिर मैं एक वीडियो बना दूंगा सिलेबस के ऊपर और आप एक महीने में सही ढंग से तैयारी कर पाएंगे। तो एक, एक तारीख 2022 ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर था, यानी ये 2022 की वैकेंसी है और फाइनली 2025 अब आने वाला है, तीन साल हो गया, अब इसका EXAM DATE आया है। तो जो भरे होंगे वो तो हमको लगता है सो भी गए होंगे, तो उनको मैं जगा देता हूं, आपका EXAM DATE आ गया है। ये मुख्यमंत्री जी की बहुत बहुत मेहरबानी है कि फाइनली तीन साल के बाद कम से कम कुछ तो सोचे। ठीक है, वैसे तो मुझे नहीं लगा था कि अगले दस सालों में भी एग्जाम होगा, लेकिन चलिए एग्जाम हो रहा है, बाईस दिसंबर 2024 को एग्जाम हो रहा है। ठीक है, और ये एडमिट कार्ड आपको ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगा। ऑफिशियल साइट है सिविल कोर्ट पटना, अगर आप सर्च करेंगे तो वहां पे ये नोटिस भी मिल जाएगा और वहीं पे आपको एडमिट कार्ड भी मिलेगा। नौ बारह दो हजार चौबीस से, यानी नौ दिसंबर 2024 से आपको एडमिट कार्ड मिलेगा और 22 दिसंबर 2024 को आपका एग्जाम होने वाला है। Prelims, civil court clerk prelims का एग्जाम होने वाला है। फिर मेंस में अगले तीन साल वेट कीजिएगा आप सब, फिर आपका जो भी है मेडिकल मेडिकल सब होगा वो अगले तीन साल में होगा। ठीक है, तो ऐसे ही प्रोसीजर चलते रहेगा। आप अपना जीवन का मूलभूत समय जो है वो दस साल एक क्लर्क एग्जाम में लगा सकते हैं अगर आपको आ, समय बहुत ज्यादा है तो। चलिए, ये सब तो टिप्पणी करना था, क्या कर सकते हैं, तीन साल में EXAM DATE आया है तो इसलिए मैं ज्यादा बोल दिया। तो ये बाईस दिसंबर 2024 को फाइनली इसका एग्जाम होने वाला है। तो चालीस दिन में आपको क्या करना चाहिए, चालीस दिन में सबसे पहले तो एक क्वेश्चन बैंक आप ले आइए खरीद के। ठीक है, क्वेश्चन बैंक के साथ साथ एक प्रैक्टिस सेट अभी बहुत सारे मार्केट में आएंगे। जैसे EXAM DATE आता है हमारे जितने भी शिक्षक हैं वो जग जाते हैं, और चूंकि उनको किताब बेचना होता है तो भाई व्यापारी भी तो है, तो इसलिए क्या करेंगे, फिर न्यू न्यू बुक आएगा उनमें से मैं देखूंगा बाजार जाकर के, आपको रिकमेंड भी कर दूंगा कि कौन सा बेहतर है, लेकिन आप सब भी जाकर के देखेंगे और एक किताब जरूर लेंगे। एक और बात है कि लूसेंट थोड़ा अच्छे ढंग से पढ़ लीजिए, लूसेंट से काफी प्रश्न रहने की संभावना है क्लर्क में, और थोड़ा मैथ रीजनिंग का प्रैक्टिस कर लीजिए और इंग्लिश का भी थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे क्योंकि इसमें इंग्लिश भी पूछेगा, इंग्लिश हिंदी दोनों है। तो आप यहाँ पे जो भी बात था मैं बता दिया, एक अलग से वीडियो मैं इसके स्ट्रेटजी के ऊपर ले आऊंगा। स्ट्रेटजी तो मैं क्या कहूँ, चालीस दिन बचा हुआ है तो स्ट्रेटजी का सवाल ही नहीं, बचा हुआ तो तीन साल से था लेकिन भूल चुका था, जो तैयारी शुरू भी किया होगा वो भी भूल गया होगा कि कोई भी एक कलर का, हम सब तो सोचे थे कि जितने भी अभ्यर्थी का इसमें पैसा लगा है वो डूब चुका है। ठीक है, लेकिन देखिए फाइनली भगवान जी जागे और आखिरकार बाईस दिसंबर 2024 को हमारे मुख्यमंत्री जी के संयोजन से ये एग्जाम होगा। तो चलिए तैयारी कीजिए आप सब, चालीस दिन बचा हुआ है I think. और एक बात और कि इसके डिटेल योजना के ऊपर हम एक वीडियो जरूर बना देंगे ताकि आप सबको हेल्प हो जाए। ठीक है, thank you and thank you so much. Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे कुछ पीडीएफ वगैरह शेयर कर दूंगा मैं सिविल कोर्ट से related. Thank you and thank you so much.